वीडियो दिखने के लिए सब्सक्राइब करें जनसत्ता.com बेल आइकन दबा कर पाएं लेटिस्ट नोडिफिकेशन्स दोस्तों नमस्कार मैं आचारा राजय चित्रकूटी आज आपको महाशिवरात्री वरत के बारे में बताने जागा महाशिवरात्री वरत प्रत्रेक वर्ष फागुल मास कर्ष्ण पच्छ की चतुदसी को मानाते हैं महाशिवरात्री वरत का अपना विशेश महत्तो है ऐसा मानते हैं सास्त्रों में माना गया है कि इसी दिन भग्वान शिव ब्रह्मा जी के रूत रूप से अवतरित हुए ऐसा मानना है कि इसी दिन भग्वान शिव ने तीसरी नेत्रों से पूरे ब्रह्मान को खर्म करने का प्रयास किया था को महा शीवरात्री को काल ब्रत्थी भी माना गया एंग और इस दिन का व्रत का बहुत ब्रा गात्र है कि जो विक्ति चौदा वर्स तक लगातार महाशुरात्री का ब्रत कर लेता है उसके सारे पाप सारे दोस्त सारे सब नश्ट हो जाते हैं और उसे मौच के प्राप्टी होती है यहां तक कि उसकी कई पुडियों का भी यहार होता है उनको मौच मिल जाता है और उनके सारे पाप नश्ट हो ज करना चाहिए और शीव रात्री वाले दिन निराहार ब्रत करना चाहिए रात्री को जागरण करना चाहिए सुबह नहाथ हो करके कि सुद्ध कपड़े पहन करके मन में संकल्ब करना चाहिए और संकल्ब में जो आप आप चाहते हैं कि आपको संतान चाहिए धन चाहिए मांसमांचे जो आपको चाहिए मन में संकल्ब करने के बाद आपको भगवान शीरु माता-पार्वती गनेजी नन्दी इनकी आपको सोट-षूट-चारगदि से पूजन करने चाहिए और इनमें दूर्बा है बिलु पत्र है बिलु पत्र जो है बेल के पत्र जो है भगवान प्रशाट को बहुत पसंद है यह तीन पत्ते वाले ही आपको चड़ाने चाहीए तीन पत्ते हो या पाँच पत्ते हो खंडित नहीं होने चाहे आघेलमो हरी वही पलू रओर आपस्टेने चाहिए और नविर्ग चाहिए फल्ल सब कुछ आपको इसमें च्ड़ाना चाहिए हल्दी सिलेंग पर हल्दी ने तब तब तो आप Пरसाद में प्रूजा आपको नहीं घॉंप अहीज़िया कि हए ऐसा भी कहते हैं कि रूजा कर रहे हैं तो पास में छालीक ग्राम की वियुडितать लिने अगर आप सालिक इराम की मूरती रखके पूजा करते हैं तो फिर आप शीव लिंग का पर साथ आप अइसा साथ रों में माना गया है तो शीव रातली वाले दिन रापको जागण करना चाहिए इस दिन से शीव जी का रूद्रा विशेख करना चाहिए शीव चरीशा का पाड लुद्रा पर प्टना चाहिए इसमें अलग अलग आपको फन प्रति करने के लिए जो आपके इच्छा है उसके ही साफ इसमें पूजन कर सकते हैं तो जिसको जो चीट चाहिए उसके हिसाब से इनका अविशेक करना चाहिए और अगले दिन ब्रत के अगले दिन सुबह उठकर के आपको ब्राम्मण के द्वारा हवन और अविशेक करा करके ब्राम्मण बोजन करा के उनको दचिना दे करके उनको दिदा करना चाहिए इस तर प्रेज़ कर दो दो तो जो दो कर दो को दो दो कर दो दो